Hello students, welcome to the channel. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Cost Accounting का एक नया chapter reconciliation of cost and financial accounts. और इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमें कॉस्ट शीट की नॉलेज होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और I hope कि जो लेक्चर्स हमने आपको प्रोवाइड किए हैं कॉस्ट शीट पर, वो आप सभी ने बहुत अच्छी तरह देखे और समझ लिए होंगे। लेकिन जिन लोगों ने अभी पहले कॉस्ट शीट नहीं पढ़ा है तो उनसे यही रिक्वेस्ट है कि पहले जाकर आप कॉस्ट शीट बहुत अच्छी तरह देख लें और समझ लें, क्योंकि तभी ये लेक्चर आपको समझ में आ पाएगा और तभी ये चैप्टर भी आपको समझ में आ पाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जो टर्म है reconciliation, ये आपने पहले भी सुना हुआ है। जब हम क्लास इलेवेंथ में अकाउंटेंसी पढ़ा करते थे तो वहाँ पर हमारे पास एक चैप्टर था bank reconciliation statement. Bank reconciliation statement, वहाँ पर हम क्या किया करते थे कि हमारे पास दो रिकॉर्ड्स होते थे। एक हमारे पास थी पासबुक, एक हमारे पास थी कैश बुक। और ये दोनों ही जो रिकॉर्ड्स हैं या दोनों ही जो अकाउंट्स हैं, ये किसके हैं? ये किसी एक ही ऑर्गेनाइजेशन के हैं, ठीक है ना भाई। एक ही बिजनेस है, उसी की पासबुक है और उसी की कैश बुक भी है। लेकिन होता क्या है कि जो पासबुक है वो मेंटेन करता है बैंक, और ये जो कैश बुक है ये मेंटेन करती है ऑर्गेनाइजेशन या फिर बिजनेस। अब यहाँ पर बात ये होती है कि भाई कभी-कभी जो हमारा बैलेंस है पासबुक का और जो बैलेंस है कैश बुक का, वो डिफर करने लगता था, है ना। तो डिफर क्यों करता था? क्योंकि काफ़ी सारे फैक्टर्स थे उसमें जिसको हम कहते थे फैक्टर्स ऑफ डिसएग्रीमेंट या फिर reasons for disagreement between balance as per passbook and balance as per cash book. और हम क्या करते थे कि भाई फिर इन दोनों ही चीज़ों को हम रिकंसाइल करते थे, इनको मिला के देखते थे। हम देखते थे कि भाई किन फिगर्स की वजह से इसका जो बैलेंस है वो बढ़ गया है या किन फिगर्स की वजह से इसका जो बैलेंस है वो डिक्रीज हो गया है। इसी तरह से हम ये भी देखा करते थे कि भाई किन फिगर्स की वजह से यहाँ पर डिसएग्रीमेंट हो रहा है, और फिर हम उनको क्या करते थे, बैलेंस कर दिया करते थे, उनको हम मिला देते थे, उनको हम रिकंसाइल कर देते थे। यही तो होता था। इसका रीज़न क्या था कि ये दोनों ही जो अकाउंट्स हैं ये एक ही बिजनेस के हैं, तो इनका बैलेंस अलग-अलग कैसे हो गया भाई। इसी तरह से जब आप यहाँ पर आ रहे हैं, ये जो आपका reconciliation है किस चीज़ का, Cost And Financial Accounts का, इसका भी यही हिसाब है। देखिए हमारे पास दो अकाउंट्स हैं, एक है कॉस्ट अकाउंट, एक है फाइनेंशियल अकाउंट।
तो एक हमारे पास है कॉस्ट अकाउंट, एक हमारे पास क्या है, फाइनेंशियल अकाउंट। जब हम Cost Accounting करते हैं तो Cost Accounting की जाती है कॉस्ट शीट की हेल्प से, ठीक है ना। और यहां पर हमें मिलता था प्रॉफिट। तो आपको याद होगा कि जब हमने कॉस्ट शीट प्रिपेयर करना सीखा था तो वहां पर लास्ट में बिल्कुल हमें प्रॉफिट मिल जाता था। इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहा जाता है profit as per cost account. भाई जो Cost Accounting का प्रॉफिट होगा, जो हमने कॉस्ट शीट से निकाला है, उसको हम क्या कहते हैं, profit as per cost account. एक बात समझ में आ रही है भाई। जब हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कर रहे हैं तो ये वो है जो हमने इलेवेंथ में सीखी थी, जिसमें हम क्या प्रिपेयर किया करते थे, trading and profit and loss account. तो जब हम profit and loss account maintain करते थे तो उसके लास्ट में भी तो हमें एक प्रॉफिट मिला करता था, जिसको हम क्या कहते थे, नेट प्रॉफिट। और यहां पर हम इसको कहेंगे profit as per financial accounts. क्या कहा जाएगा, profit as per financial account. और अब कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से इनके बीच में क्या है, डिसएग्रीमेंट है, यानी कि ये प्रॉफिट कुछ अलग है और ये प्रॉफिट कुछ अलग है, यानी कि दोनों अकाउंट्स जो हैं वो मुझे अलग-अलग प्रॉफिट शो कर रहे हैं। तो भाई इसका रीज़न क्या है, रीज़न आपको याद आएगा Cost Accounting के फर्स्ट lecture में जाके, उसके एंड में हमने आपको बताया था कि भाई जब हम कॉस्ट शीट प्रिपेयर करते हैं तो हम क्या करते हैं कि कुछ प्योरली फाइनेंशियल नेचर के ऐसे आइटम होते हैं जो हम कॉस्ट शीट बनाते टाइम कंसीडर नहीं करते, या फिर कुछ और आइटम्स भी हैं जैसे कि जनरल रिजर्व है, प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन है, प्रोविज़न फॉर डाउटफुल डेट्स है, या फिर आपका जो स्टॉक है उसका अंडर वैल्यूएशन और ओवर वैल्यूएशन हो सकता है, जिसकी वजह से हमारे प्रॉफिट में क्या हो रहा है, डिसएग्रीमेंट हो रहा है। तो चलिए पहले हम क्या समझेंगे, पहले हम समझ लेते हैं reasons for disagreement between the profits of cost account and financial account, क्योंकि डिसएग्रीमेंट के रीजन जब आपको पता लग जाएंगे तभी आप ये देख पाएंगे कि किस तरह इन फिगर्स को रिकंसाइल किया जाएगा। क्योंकि रिकंसाइल करना क्यों ज़रूरी है भाई, चाहे Cost Accounting हो या फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो, दोनों एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अकाउंट्स तो हैं, तो फिर दोनों का प्रॉफिट क्यों अलग-अलग हो सकता है? तो अलग-अलग इसलिए हो रहा है क्योंकि इनको मेंटेन करने का जो तरीका है वो अलग है। लेकिन हम ये जानने में इंटरेस्टेड हैं, हम ये पता करने में इंटरेस्टेड हैं कि भाई इसको रिकंसाइल अगर हम कर दें तो क्या ये प्रॉफिट हमारा बराबर हो जाएगा, यानी कि जो फिगर्स हमने यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं की हैं या वो फिगर्स जो यहाँ पर एक्स्ट्रा रिकॉर्ड हो गई हैं, ठीक है ना, उनको रिकंसाइल करने के बाद क्या ये दोनों जो प्रॉफिट्स हैं वो बराबर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो चलिए समझ लेते हैं रीजंस फॉर डिसएग्रीमेंट।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम बात कर रहे हैं रीजंस फॉर डिसएग्रीमेंट की, और यहाँ पर पहला आइटम हमें मिलता है items shown in financial accounts only. कुछ आइटम्स ऐसे होते हैं जो प्योरली फाइनेंशियल नेचर के होते हैं और वो सिर्फ फाइनेंशियल अकाउंट्स में ही शो किए जाते हैं। तो वो कौन से एक्सपेंसेस हैं और कौन सी इनकम्स हैं जो प्योरली फाइनेंशियल नेचर की हैं, चलिए उनको समझते हैं। तो देखिए फर्स्ट यहाँ पर है प्योरली फाइनेंशियल चार्जेस। वो चार्जेस जो सिर्फ फाइनेंशियल नेचर के हैं, यानी कि सिर्फ ट्रेडिंग और पीएल में ही आप उनको शो करते हैं। तो पहला क्या है देखिए, loss on sale of fixed assets, discount on debentures और इंटरेस्ट ऑन लोन एक्सेट्रा। तो देखिए आप देख पा रहे हैं, आपको याद आएगा कि जब हम Cost Accounting कर रहे थे तो ऐसे जो भी आइटम्स थे वो हमने मना कर दिया था कि भाई इनको यहाँ पर ट्रीट नहीं करना। ये कहाँ पर ट्रीट किए जाते हैं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में, और कहाँ पर ट्रीट किए जाते हैं, ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट में। आगे चलते हैं भाई, एप्रोप्रिएशंस ऑफ प्रॉफिट, जैसे कि dividend paid, income tax paid, transfer to reserve, provision for depreciation and bad and doubtful debts. ठीक है ना, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन बनाते हैं और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी तो बनाते हैं। तो प्रोविजन क्या है, ये सभी चीजें एक तरह का रिजर्व है। कहाँ से बनाते हैं रिजर्व को हम, अपने profits में से। तो आपको याद आएगा ये टर्म्स आप पहले भी देख चुके हैं कि dividend paid, income tax paid और ट्रांसफर टू रिजर्व, इनको हम Cost Accounting में ट्रीट नहीं करते थे, लेकिन कहाँ पर ट्रीट किए जा रहे हैं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में। इसीलिए प्रॉफिट में डिफरेंस आ रहा है, है ना। थर्ड टाइप के आइटम से देखिए, writing off intangible and fictitious assets, जैसे कि आपने गुडविल राइट ऑफ की, आपने पेटेंट्स राइट ऑफ किए, या फिर कॉपीराइट्स आपके पास हो सकते हैं। इसी तरह से प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस आपके पास हो सकते हैं, या फिर discount on issue of shares वगैरह वाली बातें जो थी। तो अगर आप इन आइटम्स को कहाँ ट्रीट कर देते हैं, फाइनेंशियल अकाउंट्स में, तो इनसे क्या होगा, प्रॉफिट आपका रिड्यूस हो जाएगा। जबकि Cost Accounting में तो इनको शो ही नहीं कर रहे, तो हो गया ना प्रॉफिट में डिसएग्रीमेंट। इसी तरह से प्योरली फाइनेंशियल इनकम्स जैसे कि rent received, profits on sale of fixed assets, dividend received, discount received, commission received etcetera, ये वो इनकम्स हैं जो कहां पर रिकॉर्ड की जा रही हैं, फाइनेंशियल अकाउंट में। इसकी वजह से प्रॉफिट बढ़ गया होगा, लेकिन Cost Accounting में तो हम इनको ट्रीट ही नहीं कर रहे, तो Cost Accounting का प्रॉफिट हो जाएगा कम और फाइनेंशियल का प्रॉफिट हो जाएगा ज़्यादा। ये फर्स्ट टाइप के आइटम्स हमने देखे। चलिए इसी तरह से और आगे समझ लेते हैं। देखिए एक रीज़न तो हमने समझ लिया है, कुछ यहाँ पर रीजंस और हैं, इनको और समझ लेते हैं। सेकंड रीजन है items shown in cost accounting only. कुछ आइटम्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ कॉस्ट अकाउंट्स में रिकॉर्ड किए जाते हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट क्या था, items shown in financial accounts only. तो यहां पर क्या कह रहा है कि भाई कुछ आइटम्स ऐसे हैं जो सिर्फ Cost Accounting में ही रिकॉर्ड किए जाएंगे, लेकिन ये आइटम्स ना कि बराबर हैं, आपको क्वेश्चन में मिलेंगे भी नहीं कहीं। इसका एग्जाम्पल भी देना बहुत मुश्किल है। एक एग्जाम्पल इसका ये बन सकता है कि भाई हम जो है Cost Accounting में डेप्रीसिएशन लगाते हैं ना, तो हम यहाँ पर डेप्रीसिएशन लगा रहे हैं, लेकिन पता लगा कि जो हमारी बुक वैल्यू है मशीन की वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है, लेकिन हमारे पास जो कोई पुरानी वैल्यू लिखी हुई थी हम उसी पे डेप्रीसिएशन लगाए चले जा रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि भाई Cost Accounting में तो आप डेप्रीसिएशन को शो कर रहे हैं, लेकिन फाइनेंशियल अकाउंटिंग में क्या हो रहा है कि उस एसेट की वैल्यू तो बहुत कम हो चुकी है, तो उस पर डेप्रीसिएशन ना की बराबर बन रहा होगा। तो इससे क्या होगा, देख रहे हैं आप, डिसएग्रीमेंट हो जाएगा प्रॉफिट में। इसी तरह से ओवर और अंडर एब्जॉर्प्शन ऑफ ओवरहेड्स, क्या मतलब होता है भाई? देखिए जब हम Cost Accounting करते हैं ना, तो इसकी जो फिगर्स होती हैं वो एक्चुअल फिगर्स नहीं होती, बल्कि सिर्फ एस्टिमेटेड फिगर्स होती हैं। Cost Accounting में आपको क्या करना है, आप एस्टिमेटेड वैल्यूज लेते हैं, फिर जब एक्चुअल आप उनको कंपेयर करते हैं अपनी फाइनेंशियल वैल्यू से, तो हमें पता लगता है कि भाई वैल्यू ज़्यादा है या कम है। समझिए ज़रा भाई, सपोज कीजिए ओवरहेड्स की यहाँ पर जैसे बात की जा रही है, हम यहाँ पर ले लेते हैं लेबर। भाई आपने क्या किया कि आपके पास इनडायरेक्ट लेबर है, या सपोज कीजिए भाई आप यहाँ पर ले सकते हैं सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स, इस टाइप की चीज़ें, या फिर आप कह सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स। ये कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर आपको समझाएंगे कि इसका मतलब क्या है। तो भाई इनमें क्या हो रहा है, अंडर या ओवर, क्या मतलब हुआ? तो आपने एस्टिमेट किया था कि लेबर जो है इस बार, या सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो है, या एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस जो है वो कितने हैं, सपोज कीजिए टेन, कितने हैं टेन। ये किस में एस्टिमेट कर रहे हैं, Cost Accounting में। लेकिन जब आपने फाइनेंशियल अकाउंटिंग से इसको कंपेयर किया तो क्या हो सकता है भाई, हो सकता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग में ट्वेल्व आ रहा हो, या ये भी तो हो सकता है कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग में एट आ रहा हो। तो इसको हम कहेंगे कि अगर हमने कम लिख लिया है, भाई वैसे एक्चुअल कितना है ट्वेल्व, हमने एस्टिमेट कितना लगा लिया टेन का, तो इसको कहेंगे कि भाई ये हो गया अंडर एब्जॉर्प्शन। अंडर एब्जॉर्प्शन की वजह से हमारा खर्चा हो गया कम, तो हमारा प्रॉफिट जो है बढ़ गया होगा। इसी तरह से ये हो सकता है कि भाई जो हमारा एब्जॉर्प्शन हुआ है वो क्या हो जाए ओवर, क्योंकि एक्चुअल में कितना खर्चा है एट का, लेकिन हमने कितने रुपए का खर्चा दिखा रखा है दस रुपए का। तो इसमें क्या होगा कि हमने ओवर एब्जॉर्प्शन दिखा दिया ओवरहेड्स का, ज़्यादा करने से क्या होगा, एक्सपेंस बढ़ गया तो प्रॉफिट हो जाएगा कम, ठीक है ना। फिर देखेंगे different basis of stock valuation. भाई स्टॉक को वैल्यूएशन करने का क्या बेस होता है? अगर मैं फाइनेंशियल अकाउंट की बात करूं तो उसमें हमने ये पढ़ा था कि जो आपका सपोज कीजिए कॉस्ट होती है रॉ मटेरियल की या प्रोडक्ट्स की, और जो उनकी मार्केट वैल्यू होती है उनमें से जो भी वैल्यू कम होती है, विच एवर इज लेस, उसके बेस पे हम क्लोजिंग स्टॉक को वैल्यू करते हैं। सबको याद होगा भाई, एक वैल्यू वो होती है रॉ मटेरियल की या क्लोजिंग स्टॉक की जो ट्रायल बैलेंस में लिखी हुई है। एक वैल्यू आपको याद होगा नीचे लिखी होती थी, उसमें लिखा होता था नेट रियलाइजेबल वैल्यू या फिर मार्केट वैल्यू। तो हमें ये समझाया गया था कि भाई इनमें से जो वैल्यू कम हो वो रख लो, है ना। लेकिन ये किसकी बात थी? ये बात थी फाइनेंशियल अकाउंट की। अब हम बात कर रहे हैं Cost Accounting की, तो यहाँ पर हमें समझा रहा है LIFO method, FIFO method, HIFO method, है ना। तो ये डिफरेंट मेथड्स यहाँ पर हमें मिलते हैं स्टॉक को वैल्यू करने के लिए। तो जाहिर सी बात है इस मेथड में और इस मेथड में बिल्कुल डिफरेंस होगा, और जब डिफरेंस हो गया तो क्या होगा, प्रॉफिट में भी जरूर फर्क आ जाएगा, ठीक है ना। फिर हम देख रहे हैं different methods of charging depreciation. भाई आपको क्या करना है कि जब आप क्या पढ़ते हैं फाइनेंशियल अकाउंट्स, तो आप डेप्रीसिएशन कैसे लगाते हैं? आप लगा रहे हैं सपोज कीजिए स्ट्रेट लाइन मेथड पर, आप लगा रहे हैं रिटन डाउन मेथड पर, है ना, रिटन डाउन वैल्यू मेथड पर। ये किस में पढ़ते हैं हम? फाइनेंशियल अकाउंट्स में। लेकिन Cost Accounting में डेप्रीसिएशन लगाने का तरीका क्या है हमारा? हम लगा रहे हैं मशीन आवर रेट के हिसाब से। भाई हम ये कह रहे हैं कि जितनी देर मशीन चली उसके हिसाब से डेप्रीसिएशन लगाएंगे, या फिर आप लगा रहे हैं यूनिट्स के हिसाब से, यूनिट्स प्रोड्यूस के हिसाब से कि जितने यूनिट बन रहे हैं उसके हिसाब से डेप्रीसिएशन देखो। तो जब मेथड में फ़र्क आ गया तो प्रॉफिट में हंड्रेड परसेंट फ़र्क आएगा। फ़र्क आते ही क्या हो जाएगा, डिसएग्रीमेंट हो जाएगा। तभी तो हमें reconciliation पढ़ना पड़ रहा है। और लास्ट क्या है, एबनॉर्मल गेन्स और लॉसेज। एबनॉर्मल गेन और लॉस क्या है, इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि यहाँ पर कर लेते हैं, पढ़ा होगा आपने लॉस बाय फायर। तो लॉस बाय फायर क्या है, ये तो एबनॉर्मल लॉस है ना, या फिर हम कह सकते हैं कि थेफ्ट, गुड्स जो है वो आपके चोरी हो गए। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये आपके एबनॉर्मल नेचर के लॉसेज हैं। जब हम बात करते हैं फाइनेंशियल अकाउंट्स की तब हम इनको कंसीडर करते हैं, लेकिन जब हम किसकी बात कर रहे हैं, Cost Accounting की, तो वहां पर इनको कहीं भी हम कंसीडर नहीं करते। और जब हम इनको कंसीडर नहीं कर रहे तो क्या होगा, प्रॉफिट में डिसएग्रीमेंट हो जाएगा। तो ये थे वो सभी रीजंस जिनकी वजह से प्रॉफिट में क्या हो जाता है, डिसएग्रीमेंट। कौन से प्रॉफिट में, कॉस्टिंग प्रॉफिट में और फाइनेंशियल प्रॉफिट में, या फिर profit as per financial account और profit as per cost accounting में जो डिसएग्रीमेंट के रीजंस हैं वो फिलहाल हमने देखे।
ये थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रा इंपॉर्टेंट था। आपसे हो सकता है क्वेश्चन में पूछ ले कि what do you mean by reconciliation of cost and financial statement and give reasons for disagreement, है ना। तो ये आपको समझा दिया गया है। अब नेक्स्ट lecture से हम न्यूमेरिकल पार्ट पर चलेंगे और न्यूमेरिकल पार्ट के लिए भी एक बहुत ही अच्छी ट्रिक मेरे पास है आप लोगों के लिए, क्योंकि जब आप बुक खोलेंगे तो बुक में जो है बहुत लंबी सी टेबल बनी हुई है, उसमें क्या रखा है भाई, इन सब चीज़ों को ऐड कर लो और इन सब चीज़ों को लेस कर लो और आंसर आपका आ जाएगा। तो इतनी मेहनत कौन करे यार कि क्या क्या ऐड करो और क्या क्या लेस करो। बहुत ही शानदार सी ट्रिक बताई जाएगी इंशाल्लाह नेक्स्ट lecture में। फिलहाल आप इसको बहुत अच्छी तरह देखिए, समझिए और अपने नोट्स प्रिपेयर कर लें, ताकि अगर थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके सामने क्वेश्चन आ जाए तो आप इसको बहुत आराम से सॉल्व कर पाएँ। आई होप आपको आज का lecture समझ आया होगा। अब आपको करना क्या है, इसकी प्रैक्टिस कीजिए, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर SHARE कर दें, channel को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट lecture में। Thanks for watching.